आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की दूसरी सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा RO-ARO के री एग्जाम की, तो मैं आपको अब आज कुछ बातें बता दूँ। RO-ARO का पहली बात तो होली खत्म हो चुकी है, अप्रैल शुरू हो चुका है, ठीक। याद रखिए RO-ARO का जो री एग्जाम की जो डेट है वो लगभग लगभग 20 अगस्त से लेकर के 15 सितंबर के बीच में, इसी रेंज में होना है। ये आपको क्लियर कट होना चाहिए। मैं आपको पहली चीज़ें, दो तीन चीज़ें क्लियर कट बता दूं, कब से कब तक, 20 अगस्त से लेकर के 15 सितंबर तक के बीच में होना है, ठीक। यही आपके दिमाग में होना चाहिए और आपको अब अपनी तैयारी भी इसी हिसाब से करनी है। और ये भी पता हो कि यही अगस्त के फर्स्ट वीक में या जुलाई के एंड में, यानी जुलाई के एंड में होगा यूपीपीसीएस का प्रीलिम्स, उसके जस्ट 15 दिन बाद या 20 दिन बाद होगा RO-ARO की परीक्षा, ठीक। तो ये RO-ARO की परीक्षा 20 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में होनी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो पोस्टें हैं, पोस्टें देखिए होता क्या है, आपका कॉन्सेप्ट मैं पहले ही क्लियर कर दूं। RO-ARO के शुरू में भी हमने आपको बता दिया था कि भैया पोस्ट हैं, जब तक प्रीलिम्स होता है, देखिए अगस्त में आएंगी पोस्टें, अगस्त में होगा एग्जाम, सॉरी प्रीलिम्स का, सितंबर अक्टूबर, अक्टूबर तक आपको इसके प्रीलिम्स का रिजल्ट मिल जाएगा। याद रखिएगा जिस दिन प्रीलिम्स का रिजल्ट मिलता है उस दिन प्रीलिम्स के रिजल्ट में जितनी भी जब तक नया अधियाचन जिन जिन पोस्टों का आ चुका रहता है सबको शामिल करते हैं। तो यूपीपीएससी के RO-ARO में 500 पोस्ट से लेकर के 600 पोस्ट इनके बीच में रहेगी RO-ARO में। याद रखिएगा 500 से 600 पोस्ट होंगी किसमें, RO-ARO में, क्रिस्टल क्लियर याद रखिएगा। और ये हर बार नहीं आती, जैसे अब 2024 में होगा रोध होके तो फिर ये 2026 में होगा, 2025 में नहीं होगा, 2024 में होगा, फिर आपको दोबारा मौका कब मिलेगा, 2026 में। तो आपको सिंपली काम क्या करना है, आपको पूरा दम लगा के अब तैयारी शुरू कर देनी है। आपके पास है 3 से 4 महीने। कितने महीने? 3 से 4 महीने। करना बहुत कुछ नहीं होता। अगर आप मुझसे पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि सिंपली मैं आपको टारगेट देता हूँ। बीच में टारगेट छूट रहा था, काफ़ी दिन था, अब होली ख़त्म हो चुकी है, 1 अप्रैल कल है, कल से मैं डेली आपको टारगेट दूंगा। लेकिन यहाँ ज़रूरी बात यह है, देखिए टारगेट नहीं देने के पीछे रीज़न क्या है, आप में से सिर्फ 1000 बच्चे उसको सही से पूरा करते हैं। कितने बच्चे? सिर्फ 1000 बच्चे पूरा करते हैं। बचे बच्चे सिर्फ देखते हैं और फिर कुछ नहा ना कमेंट बॉक्स में कुछ कमेंट ही नहीं करते, तो मुझे बड़ा नेगेटिव सा फील होता है। तो अगर आप देखिए, ये गारंटी है कि पूरे टारगेट को आप कंप्लीट करेंगे, आपका प्रीलिम्स मेंस दोनों निकल जाएगा, ठीक। मैं मेंस के लिए प्रॉपरली तैयार कर रहा हूँ, हर एक कंटेंट को तैयार करके दूंगा ताकि आपको टॉपर्स कोड और UP Academy for Civil Services के बाहर कहीं ना जाना पड़े, ठीक। ये भी चैलेंज में दूंगा कि हिंदी, ठीक, हिंदी देख लीजिएगा, आपके पास टॉपर्स कोड पे पड़ी होगी। हिंदी का एक भी प्रश्न, चाहे प्रीलिम्स होगा चाहे मेंस होगा, कोई भी बाहर से नहीं आएगा। ये भी आपको पता होना चाहिए किसमें, RO-ARO के प्रीलिम्स हो चाहे RO-ARO का मेंस हो, हिंदी कभी भी आपको बाहर से नहीं मिलेगा। जो मैं पढ़ाऊंगा उतना ही आएगा, 60 के साठों प्रश्न आएंगे। अभी इस बार भी आया था, फिर आ जाएगा, ठीक।
इसके अलावा जीएस का आपका सत्तर प्रश्न सीधे सीधे मैच करेगा टॉपर्स कोड से, सीधा सीधा जो टॉपर्स कोड पे टेस्ट सीरीज है उससे आएगा, जो टॉपर्स कोड पे नोट्स है उससे आएगा। ठीक, कुछ सब्जेक्ट जो अधूरे थे, जैसे इंडियन इकोनॉमी में आपको डेली पढ़ा रहा हूँ। अब आपने देखा होगा अब तक मेरा पैर में दिक्कत था, फिर उसकी वजह से हार्ट में दिक्कत हुई, तो मैं भी थोड़ा सा अपने फिजिकल कंडीशन से जूझ रहा था, बट अब धीरे धीरे मैं सही हो रहा हूँ। तो अब डेली बेसिस पे शाम को सात से साढ़े सात बजे के बीच में आपको इंडियन इकोनॉमी की क्लास मिलेगी, और वो खास तौर से तीन एग्जाम के लिए है, याद रखिएगा। एक तो यूपीपीसीएस के लिए है, प्लस RO-ARO के लिए है और प्लस बीईओ के लिए है। ठीक, ये तीन एग्जाम के लिए है और इन्हीं तीनों एग्जाम के लिए मैंने टेस्ट सीरीज भी बनाई है। तो मैं आपको एक बात क्लियरली बता दूं कि बिना इधर उधर किए जो डेली मैं यूपीपीसीएस के टारगेट देता हूं, जो डेली अब मैं दूंगा एक अप्रैल से RO-ARO के टारगेट, बस आप उनको पूरा करते रहिए। अब मैं थोड़ा सा सोच रहा हूं कि इन दोनों के टारगेट को मिक्स कर दूं ताकि आप दोनों की एक साथ तैयारी कर पाएं, RO-ARO की भी और यूपीपीसीएस की भी। ठीक, क्योंकि देखिए सिलेबस जीएस का तो दोनों का सेम है, दोनों का क्या, तीनों का जीएस का सिलेबस सेम है, प्रश्न भी तीनों जीएस के एक ही आएंगे। तो अब एक अप्रैल से जो भी मैं दूंगा आपको वो पीसीएस और RO-ARO दोनों के लिए होगा, याद रखिएगा। अब जो मैं आपको टारगेट दिया करूंगा, और यहाँ कंडीशन ये है कि सुबह मैं टारगेट दूंगा, शाम को मैं आपसे कमेंट बॉक्स में पूछवाऊंगा, आपको बताना पड़ेगा कि आपने कितना पढ़ा है। तो टोटल अब डेली आपको तीन वीडियो मिलेंगी। कौन सी? एक तो सुबह टारगेट में दिया करूंगा RO-ARO के और यूपीपीसीएस के लिए कंबाइंड, एक ही टारगेट में दोनों चीज़ होगी। ठीक, दूसरी बात, शाम को सात से साढ़े सात बजे के बीच में दूसरी वीडियो आपको मिलेगी, जिसमें आपको डेली इकोनॉमिक्स में डेढ़ हफ्ते में ख़त्म कर दूंगा।